करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? तो अभी जो आज का वर्कआउट है वो बैक का वर्कआउट है, तो पुलअप्स लगाने हैं। तो उससे पहले हम वार्म अप हो जाएंगे। आप रनिंग भी कर सकते हैं वार्म अप के लिए, लेकिन उससे पहले हम वार्म अप हो जाएंगे, स्ट्रेचिंग वगैरह कर लेंगे बैक की। तो कुछ इस तरह से आप देख रहे हैं स्ट्रेचिंग की जाएगी। स्ट्रेचिंग करने के बाद ही हम पुलअप्स लगाएंगे। तो पुलअप्स के जो आज सेट है वो भी तीन तीन के रहेंगे और इसमें भी वाइड एंगल और नैरो ग्रिप वाला जो है वो रहेंगे। इसमें तीन चार ग्रिप होते हैं, वो आपको मैं दिखाता हूँ अभी। फ़िलहाल अभी स्ट्रेचिंग के बाद आप अभी वाइड ग्रिप वाले जो एंगल है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो वाइड ग्रिप जो रहेगा वो यहाँ तक रहेगा और इसके जो रेपुटेशन है वो आठ से छः रहती है। तो इस तरह से आपको पूरा अप एंड डाउन जाना है। तो इससे भी इसके जो रैप है वो आठ से छः रैप लगेंगे। तो इसके बाद जो ग्रिप रहेगा वो थोड़ा नैरो रहेगा, वो आपको मैं अभी दिखाता हूँ तीन सेट के बाद। तो अभी जो नैरो ग्रिप है वो थोड़ा सा इस तरह से रहेगा। जो हाथ हैं, जो हाथ का जो एंगल रहेगा वो ऐसे रहेगा, पहले ऐसे था अभी ऐसे रहेगा। तो कुछ इस तरह से आप देख रहे हैं। तो इसके भी जो रेपुटेशन है वो भी छः से आठ निकलेंगे। तो इस तरह से इसके भी जो रेपुटेशन आप देख रहे हैं छः से सात लगते हैं। तो इसके बाद जो ग्रिप रहेगा वो ग्रिप थोड़ा और नैरो होगा, बट उसमें हाथ अभी ऐसे होंगे, पहले ऐसे थे अभी ऐसे होंगे। तो वो आपको मैं अभी करके दिखाता हूँ। अभी जो ग्रिप है वो कुछ इस तरह से रहेगी, पहले ऐसे थी और अभी ऐसे रहेगी। इसके भी तीन सेट लगाने, पर जो इसके जो रैप हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः निकलेंगे। तो आप देख रहे हैं पाँच सेट, पाँच जो रैप हैं वो निकले हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ लगती है बैक की और बाइसेप्स और फोर आर्म की भी काफ़ी ज़्यादा इसमें स्ट्रेंथ लगती है। तो आप अपनी डेड लिफ्ट को या बैक को, बैक के जो वेट है वो बढ़ाना चाहते हैं तो आप पुलअप्स ज़रूर लगाएं, क्योंकि इसी से हमारी स्ट्रेंथ बढ़ती है बॉडी वेट से। तो इसके बाद अभी हम करेंगे तीन सेट लगाएंगे, तीन सेट के बाद फिर मैं आपको नई एक्सरसाइज बताता हूँ।
जो अभी पुलअप्स के लिए जो ग्रिप है वो काफ़ी मुश्किल होता है नए बंदों के लिए, पर लेकिन हम भी जब नए नए ये पुलअप्स करने लगे थे तो हमें भी काफ़ी मुश्किल होता था, पर लेकिन जब आप धीरे धीरे करने लग पड़ोगे तो इसके जो रैप हैं, रेपुटेशंस हैं, वो चार से तीन के बीच में निकलेंगे। आपको मैं दिखाता हूँ अभी। तो आप देख रहे हैं इसके काफ़ी पुलअप्स के बाद अगर आप ये लगाते हो तो इसके दो या तीन रैप ही निकलते हैं, पर लेकिन इसमें भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ लगती है फोर आर्म की, बाइसेप्स की। तो अभी सिर्फ एक ग्रिप रह चुका है हमारा, बैक का ग्रिप, तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ अभी। फ़िलहाल आप मेरी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब में शेयर करना मत भूलना। अभी हमारा एक ही ग्रिप रहता है, एक एक्सरसाइज रहती है बैक की, तो ये भी काफ़ी मुश्किल होती है। इसके भी जो रेपुटेशन है वो चार से तीन के बीच में निकलते हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ करके। तो इसके भी आपको तीन सेट लगाने हैं, चाहे एक लगे चाहे दो लगे, बट इससे जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी बढ़ती है। तो अभी हम एप्स का वर्कआउट लगाने के बाद वर्कआउट को करते हैं यहीं ख़त्म। अभी हम एप्स का वर्कआउट लगाएंगे, वो भी दो ही सेट लगाएंगे, और उसके बाद प्लैंक। इसकी जो रेपुटेशन है वो 10 से 12 के बीच में आती है। तो अभी वर्कआउट जो है बैक का वो कंप्लीट हो चुका है, पुलअप्स का वर्कआउट जो कंप्लीट हो चुका है, और एप्स भी मैंने बता दिए हैं। तो प्लैंक की जो वीडियो है वो मैंने पहले चेस्ट वाले वर्कआउट में बना रखी थी, तो इसलिए मैंने वो वीडियो नहीं बनाई है। तो पुलअप्स के लिए नए बंदों के लिए काफ़ी मुश्किल होता है, हमारे लिए भी काफ़ी मुश्किल थे पुलअप्स लगाना, पर लेकिन आप जब रोज़ ट्राई करोगे तो लग ही जाएंगे। तो अगर जिनसे पुलअप्स नहीं लगते हैं तो वो एक काम और कर सकते हैं, वो सिर्फ होल्ड पे होल्ड रखें ऐसे। फ़िलहाल अभी आप अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ाएं, पहले होल्ड रखें, फिर धीरे धीरे आप एक्सरसाइज जो है वो आप Pull-ups की लगाने लगोगे। तो इसी तरह मेरी वीडियो को like and subscribe and share करते रहिए और ढेर सारा मुझे प्यार दीजिए, कमेंट में बताइए कि आ, कैसी लगती है आपको मेरी वीडियो। अभी मैंने स्टार्टिंग की है तो बोलने में जो है वो थोड़ी दिक्कत आती है, पर लेकिन जल्दी मैं अपनी इस चीज़ को इम्प्रूव करूँगा। तो मिलते हैं सीधा नेक्स्ट वीडियो में। कल का जो वर्कआउट रहेगा वो बाइसेप्स का रहेगा, तो सीधा मिलते हैं बाइसेप्स में। सो सबको thank you.